Kark Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 19 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 19 April 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है सप्तमी, नक्षत्र है पुनर्वसु, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है सोमवार। मित्रों, आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के बावन मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के अड़तालीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे छप्पन मिनट अड़तालीस सेकंड का। महीना है चैत्र। आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के चौवन मिनट एम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है तीन बज के इक्कीस मिनट पीएम से चार बज के बीस मिनट पीएम तक। आने वाले समय में राहु काल शुरू होता है सात बज के उनतीस मिनट एम से नौ बज के छः मिनट एम तक। दिशाशूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक कारोबारी हैं, व्यापारी हैं, तो आने वाले समय में अपने व्यापार के क्षेत्र में यदि आप कोई भी महत्वपूर्ण फैसला करते हैं तो फैसला करने से पहले अपने फैसले के बारे में आपको एक बार सोचना चाहिए एवं सोचने विचारने के बाद ही आपको कोई भी फैसला करना चाहिए, क्योंकि आपके कामकाज, आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के लिए यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से भी आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है।
मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके जीवन साथी के कारण आपके जीवन में छोटी मोटी परेशानी का सामना आपको करना होगा, तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक विद्यार्थी हैं, छात्र हैं, तो आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, जिसके कारण आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यानी कि फोर। मित्रों, आपके लिए भाग्यशाली रंग है केसरिया एवं पीला। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको स्नान ध्यान करने के बाद भगवान श्री गणेश की पूजा करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।